नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे सेट परीक्षा जो हिमाचल प्रदेश की हुई है 2019 में 14 जुलाई को। उसका जो पहला पेपर है वो मैं आपके बीच में लेकर आया हूँ कि किस तरीके का पैटर्न था और किस तरीके के प्रश्न उसमें पूछे गए थे। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि पहला पेपर उनको एक बार दिखा दिया जाए और उसको सॉल्व करके सबके बीच में रखा जाए। तो आज हम जो भी परीक्षा पीछे पूछी गई थी उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे पेपर को। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। तो यहाँ पर देखिए ये वाला प्रश्न जो पूछा गया था 2019 में सेट की परीक्षा में, और पूरा का पूरा जो पैटर्न है देखिए वो आपका रखा गया था जैसे अब नेट की परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक वैसा ही पैटर्न यहाँ पर रखा गया है। हालांकि पहले जब इससे पहले जो पिछले साल का नेट का एग्ज़ाम सेट, सेट का एग्ज़ाम हुआ है उससे पहले जो है इसका पैटर्न थोड़ा सा अलग था, क्योंकि वहाँ पर तीन आपको पैराग्राफ ही आते थे करने के लिए, लेकिन अब पैराग्राफ एक कर दिया है और पूरा का पूरा जो दूसरा पैटर्न है वो आपका नेट की तरह रखा है। तो यहाँ के जो पहले के पांच प्रश्न हैं देखिए वो आपके डीआई से संबंधित है, तो इसलिए मैं इनका सिर्फ आपको उत्तर बताऊंगा, क्योंकि पूरा अगर इनको सॉल्व करने यहाँ पर बैठ जाएंगे तो हमारी वीडियो पूरी की पूरी लेक्चर जो है इसमें ही निकल जाएगा। तो आप इसको एक बार देख लीजिएगा कि इसके उत्तर किस तरीके से होंगे हैं। मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि इनके उत्तर ही बताऊंगा सिर्फ मैं आपको कि यदि दोनों कंपनियों का कुल व्यय वर्ष 2012 में 9 लाख रुपए और ए बी कंपनियों के व्यय दो अनुपात एक अनुपात में थे, तो उस वर्ष की कंपनी की आय क्या थी। ये ऊपर आपको दिया हुआ है पूरी सारणी जैसी, इसको आपने एक बार देख लेना है, ठीक है। तो देखिए इसका जो उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर डी 8.1 लाख। और जो दूसरा प्रश्न है देखिए इसमें आपने क्या करना है, कंपनी बी द्वारा अर्जित औसत प्रतिशत लाभ निकालना है, ठीक है। तो प्रतिशत और सिंपल से है ये भी, डीआई के जो प्रश्न है देखिए ज़्यादा मुश्किल नहीं है इनको करना, तो एक बार आप इनको ज़रूर देख लीजिएगा परीक्षा से पहले। तो देखिए इसमें उत्तर था इसका विकल्प नंबर ए, इसका क्या होगा, सही होगा 38 होगा। तो प्रतिशत निकालना भी आपको आना चाहिए। फिर जो तीसरा प्रश्न है देखिए जो आगे है, 3 से 5 प्रश्नों के उत्तर, ये बोलते हैं कि विभिन्न व्यय प्रतिशत में एक पुस्तक के प्रकाशन में इस तरीके से है पूरा दिया हुआ। तो यहाँ पर देखा है देखिए तीसरे का जो उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी बाईस हज़ार नौ सौ पचास रुपये, ठीक है। तो यहाँ से मैं जल्दी जल्दी 5 तक ये देख लेता हूँ, आपको बता देता हूँ। पांचवें का जो उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका एक सौ सतासी दशमलव पाँच शून्य, ठीक है। तो सिक्स का देखिए, फिर यहाँ से हम इसको अच्छे से देखते हैं कि किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे।
जो पहला ही है देखिए ये आपका हायर एजुकेशन से है, है ना। भारत का पहला आभासी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित हुआ? तो देखिए इसका जो सही उत्तर है ये है आपका तमिलनाडु। ठीक है, वर्चुअल यूनिवर्सिटी कौन सी है इसमें से, कहाँ स्थापित हुई है? तमिलनाडु में। ठीक है, नेक्स्ट आता है देखिए जी I F का अर्थ क्या है? तो ये जो आपका आई सी टी, वहाँ से इसको प्रश्न हम को हम मान सकते हैं कि यहाँ से इसको रखा गया है जी I F. तो ये ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। ठीक है, तो ये इमेज का एक फॉर्मेट होता है, देखिए जैसे जे पी ई जी होता है आपको, है ना, ठीक वैसे ही जो जी I F है इसका जो पूरा नाम पूछा गया है या इसका अर्थ है देखिए ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। तो परीक्षा से पहले ये जी I F, J P G या फिर पी एन जी या फिर पी डी एफ, इन सब फॉर्म जो भी आपको इसकी फुल फॉर्म है वो याद होनी ज़रूरी है। सेट में इस तरीके के प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, श्री चेन अपने नाम चेन ताइमैन का उपयोग करके एक डोमेन नाम पंजीकृत करना चाहते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा डोमेन नाम मान्य नहीं है? तो देखिए डोमेन नेम जो मान्य नहीं है अपने नाम से वो है आपका Chen Tai man dot com dot O R G. तो कमर्शियल और ऑर्गेनाइजेशन ये साथ में नहीं होगा, बाकी जो अन्य है वो कर सकता है। ठीक है, तो मान्य जो नहीं है वो है ओ आर जी, ये किसके लिए है? ऑर्गेनाइजेशन के लिए होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या नौ, ई गवर्नेंस गतिविधियों को उत्प्रेरित करने के लिए भारत सरकार ने किस संस्थान की स्थापना की थी? तो देखिए ई गवर्नेंस की गतिविधियों को चलाने के लिए, ठीक है, उत्प्रेरित करने के लिए भारत ने, भारत सरकार ने जो संस्थान की स्थापना की थी वो थी आपकी एन आई सी। ठीक है, तो एन आई सी की फुल फॉर्म क्या है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं और इसको भी आप एक बार ज़रूर देखिएगा। ठीक है, पेपर से पहले, तो पेपर को बहुत कम समय रह गया है इसलिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि इस तरीके से फाइनल टच आपने देना है। नेक्स्ट देखिए, ऑडियो और वीडियो संपीड़न में प्रत्येक फ्रेम को छोटे ग्रिड में विभाजित किया जाता है जिसे चित्र तत्व या क्या कहा जाता है। तो देखिए ऑडियो और वीडियो जिसमें दोनों चीज़ें हों, इसका जो देखिए सी और डी में स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थे, लेकिन इसका जो सही उत्तर होना था वो होना था आपका पिक्सल, जबकि मेगापिक्सल आपने देखा होगा आपके मोबाइल फ़ोन जो आप यूज़ करते हैं वहाँ पर हम बोलते हैं कि इसका कैमरा इतने मेगापिक्सल है, इसका इतना मेगापिक्सल है। तो कैमरा में क्या है, ऑडियो के लिए नहीं होता, ये सिर्फ आ, किसके लिए आपका मेगापिक्सल मतलब कैमरे के लिए, जबकि पिक्सल जो है आपका वो किसके लिए होगा, ऑडियो और वीडियो दोनों चीज़ों के लिए होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र की उनकी अनुमत शोर स्तर इकाइयों के साथ सही ढंग से मेल खाता है? तो देखिए जो बहुत सिंपल सा है, ये भी साधारण सा प्रश्न है कि जो अनुमत शोर स्तर है वो उसको आपने मिलान करना है कि कौन सा सही है। औद्योगिकी है देखिए 90 डीबी, जबकि वाणिज्यिक 75 है और आवासीय साइलेंस है और कोर्ट जो है वो 55। तो ये क्या है, इनमें से कोई भी नहीं है, हम इसको नहीं जान सकते। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पतंग उड़ाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले मांझा पर प्रतिबंध लगाया था, लगा दिया, किसने लगा दिया था ये? ठीक है, सुप्रीम कोर्ट, स्वास्थ्य मंत्रालय, पर्यावरण मंत्रालय या फिर एनजीटी। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका एनजीटी। तो एनजीटी की फुल फॉर्म क्या है देखिए, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। ठीक है, तो उसके द्वारा ये क्या है, इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। क्यों लगा दिया गया था इसके बारे में भी आप पढ़ सकते हैं कि एनजीटी के बारे में वहाँ पर कि जो पतंग उड़ाने के इस्तेमाल के लिए जो मांझा धागा है, है ना, तो वो इस तरीके का है कि अगर उसको आप कहीं फेंक देते हैं तो वो सड़ता नहीं है और जिसके कारण प्रदूषण फैलने की संभावना अधिक रहती है। ठीक है, तो इस वजह से इसको क्या कर दिया था, प्रतिबंधित कर दिया गया था। नेक्स्ट है देखिए I R B twenty twenty is concern with. चलिए हिंदी में हम देख लेते हैं इसको। जो I R B 2020 का संबंध किस से है? तो देखिए सबसे पहली बात, अगर आपको I R V इसकी फुल फॉर्म आ जाती थी तब आप इसका आंसर इसी में ही ढूंढ सकते थे। तो देखिए इसकी जो फुल फॉर्म है इंडियन रिनोविजन। ठीक है, रिनो मतलब रिनोसोर्स लिखा है ना यहाँ पर डी में, देखिए गेंडा, तो उसके लिए ये लिखा गया है कि उनको एक तरीके से सुरक्षित करने के लिए या उनको बढ़ावा देने के लिए। ठीक है, I R twenty twenty का संबंध गेंडे से है। क्लियर है। अगला जो प्रश्न है देखिए, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग डीएसटी भारत सरकार किसके साथ वास्तविक समय नदी जल और वायु गुणवत्ता निगरानी के लिए सहयोग कर रहा है? तो देखिए ये पर्यावरण विज्ञान से प्रश्न पूछे गए हैं यहाँ पर। ठीक वैसा ही पैटर्न है जैसा आपका यूजीसी नेट का है। हालांकि इसमें जो प्रश्न है देखिए, अधिकतर प्रश्न जो हमारे यूजीसी नेट 2010 से लेकर के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, एक बार उनको आप जरूर देखिएगा, बहुत सारे प्रश्न वहीं से उठाए गए हैं, खासकर 10, 11, 12 और 13, 14 तक के प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये वायु गुणवत्ता निगरानी के लिए सहयोग कर रहा है, ये वाला प्रश्न पूछा गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी। ठीक है, इंटेल। नेक्स्ट देखिए, अंतर्राष्ट्रीय विश्व जल दिवस मनाने की सिफारिश किसने की थी? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, 1992 में रियो डी जेनेरियो में पर्यावरण दिवस और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। ठीक है, U N C E D। तो देखिए U N C E D का मतलब क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या 16, शिक्षा के चार स्तंभों का विचार किसके द्वारा सुझाया गया था? तो ये सुझाया गया था देखिए यूनेस्को के द्वारा। तो बी इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या अठारह सत्रह देखिए, स्थापना और तर्क, या फिर यूं कहें अभिकथन और कारण, कथन और कारण। ठीक है, असर्शन रीजन यहाँ से है देखिए।
भारत के दूसरे राष्ट्रपति के जन्मदिन को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो सही बात है। और नेक्स्ट देखिए, शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने और भारतीय शिक्षण संस्थानों को मजबूत करने के लिए पूरे भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। ये वाला कथन भी सही है, लेकिन पहले वाले कथन से ये एक तरीके से मेल नहीं खा रहा है, तो इसलिए हम कह रहे हैं कि जो आपका अभिकथन है, देखिए ये है जो आर क्या कर रहा है, आर ए का जो है सही तरीके से स्पष्टीकरण उसको नहीं प्रदान कर रहा है, हालांकि दोनों क्या हैं, ये सत्य हैं। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अठारहवां है देखिए, शिक्षा का राष्ट्रीय प्रमुख कार्यक्रम एस एस ए का उद्देश्य क्या है? तो एस एस ए का मतलब है सर्व शिक्षा अभियान। ठीक है, इसका प्रमुख उद्देश्य क्या है? प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकीकरण। ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नॉर्मल सा प्रश्न ये पूछा गया था। नेक्स्ट देखिए, 2018 में राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क, तो यहां से देखिए एन आई आर एफ, इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो इसको आपने यहां से याद कर लेना है कि आपका एन आई आर एफ की फुल फॉर्म क्या है, नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क। ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि उसके अनुसार सर्वश्रेष्ठ कॉलेज का स्थान कौन सा है। तो ये है आपका देखिए विकल्प number B, Mirinda House, Delhi. ठीक है, तो ये क्या था, शीर्ष पर था और इस वक्त भी यही है शीर्ष पर। क्लियर है। अगर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात करें, है ना, तो ये तो कॉलेज की बात होगी ना कि पहला स्थान किसका है। अगर यूनिवर्सिटी की बात करें तो सबसे पहला जो स्थान है देखिए वो किसका है आपका, Indian Institute of Science Bangalore. ठीक है, वो पहले स्थान पर है, जबकि दूसरे स्थान पर जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय है, जे एन यू। ठीक है, तो ये एन आई आर एफ की आधार पर। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या 20, स्वयं का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए इस प्रश्न को आप याद किस तरीके से कर सकते थे, जो आपका इंग्लिश वाला प्रश्न है, इंग्लिश से आप इसको ज़्यादा अच्छे से याद रख सकते हैं स्वयं को, इसका जो पूर्ण रूप है, इसकी फुल फॉर्म जो है। देखिए, study webs of active learning for young aspirants, मतलब जो आपका विकल्प नंबर बी है देखिए, युवा आकांक्षी मनों के लिए सक्रिय अध्ययन के अध्ययन वेब। ठीक है, तो इंग्लिश में आप इसको देखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपको स्वयं की फुल फॉर्म को याद करके। ठीक है, रिडले के अनुसार एक साथ पाले गए जुड़वा बच्चों के लिए आईक्यू स्कोर की समवर्ती दर छियासी प्रतिशत है और एक साथ चले पाले हुए जुड़वा बच्चों के लिए पचपन प्रतिशत है। यह हमें आईक्यू स्कोर के बारे में क्या बताता है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था विकल्प number C, IQ score genetics द्वारा कम से कम आंशिक रूप से निर्धारित किया जाता है। न्यूट्रिशन का आईक्यू स्कोर पर प्रभाव पड़ता है। तो देखिए, अगर आपको इसका उत्तर कुछ और लगता है तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, या फिर आपको ऐसा लगता है कि कुछ एक प्रश्न मुझसे गलत उत्तर बताए जा रहे हैं तो आप वो भी बेझिझक कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आमतौर पर साइकोमेट्रिक परीक्षण से जुड़ा नहीं है? तो देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा आपका वो होगा केस स्टडीज। ठीक है, विकल्प नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए, तेईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के सीखने और सिखाने के तरीकों का उदाहरण नहीं है? तो देखिए, ये क्या कौन सा है आपका, ये आपका विकल्प नंबर डी होगा इसमें, प्रोग्राम्ड लर्निंग अप्रोच। तो ये क्या है, सीखने और सिखाने के तरीकों का उदाहरण नहीं है। ठीक है, अगला जो प्रश्न है, देखिए, ये जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं अभी, ये आपके टीचिंग से पूछे जा रहे हैं। देखिए, ठीक है, शिक्षण अभिक्षमता जिसको कहा जाता है हिंदी में, वहां से ये प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक नेट की तरह ही, और बेसिक्स जो है टीचिंग का वो ही पूछा जा रहा है। नेक्स्ट देखिए, पीटर परीक्षा में फेल हो जाता है और अपनी विफलता का श्रेय दोषपूर्ण प्रश्न पत्र को तैयार करने में देता है। उसने किस रक्षा तंत्र का उपयोग किया है? तो ये है देखिए युक्तिकरण। तो युक्तिकरण का मतलब होता है रैशनैलिटी। ठीक है, तो इस तरीके से इसने इसको आ, कहा, माना रैशनल होके। ठीक है, तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर होना चाहिए था। ठीक है, चौबीस का देखिए सी। अगला है, एक स्मार्ट कक्षा एक शिक्षण संस्थान है जो कि, तो स्मार्ट कक्षा में देखिए कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें ही इसमें शामिल होगी। ठीक है, देखिए सबसे पहले स्मार्ट पैनल है जिसमें touch panel, control system, PC, laptop connection, DVD, VCR player, दस्तावेज, कैम, कैमरा, विशेष सॉफ्टवेयर, प्रोजेक्टर्स की स्क्रीन, तो सारी चीज़ें क्या है स्मार्ट कक्षा के लिए ज़रूरी हैं, तो ये सब चीज़ें इसमें शामिल होनी चाहिए थी। अगला प्रश्न है देखिए, कौन सी वैज्ञानिक पद्धति अक्सर नई परिकल्पना और सिद्धांत उत्पन्न करने पर ध्यान केंद्रित करती है? तो ये है आपकी प्रेरक विधि। कौन सी है? प्रेरक, विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत सैंपलिंग पर लागू नहीं होता है? तो देखिए सैंपलिंग पर जो सिद्धांत लागू नहीं होता है वो हो जाता है आपका विकल्प नंबर बी, नमूना इकाइयों को एक दूसरे पर निर्भर होना चाहिए। जो आप सैंपलिंग इकाइयां हैं वो एक दूसरे पर निर्भर हों, ये लागू नहीं होता है। ठीक है, सत्ताईस का बी है। अट्ठाईसवां है देखिए, सुव्यवस्थित अंतर संबंधित अवधारणाओं, परिभाषाओं और तैयारियों की एक प्रणाली जो घटना समझने और भविष्यवाणी करने के लिए उन्नत होती है, उन्हें किस रूप में जाना जाता है? तो यह है आपका विकल्प नंबर सी, सिद्धांत। नेक्स्ट देखिए, किस गतिविधि में रचनात्मक और महत्वपूर्ण सोच को पोषण देने की संभावना अपेक्षाकृत अधिक है? तो यह है एक कार्यशाला में भाग लेने से, है ना। तो इसमें क्या, कार्यशाला में क्या होता है कि यहाँ पर रचनात्मक और महत्वपूर्ण सोच को पोषित किया जाता है एक तरीके से, ठीक है, सिखाया जाता है कार्यशाला में।
है ना, जो वर्कशॉप्स होती हैं। नेक्स्ट देखिए, तत्काल आवेदन की अनुसंधान धारा क्या है। तत्काल रिसर्च मतलब एक्शन रिसर्च जिसको कहा जाता है, बहुत सिंपल है, साधारण है इसको। तत्काल आवेदन सिंपल याद रखना है, किससे है, एक्शन से है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, जो पैराग्राफ है देखिए, इसको हम यहाँ पर छोड़ देते हैं क्योंकि बहुत लंबा है और पैराग्राफ भी एक पूछा जाएगा। पहले ये ज़्यादा पूछे जाते थे और अब इनको जो है कम पूछा जाने लगा है, ठीक है। सिर्फ एक ही पूछा जाता है, जैसे नेट में पूछा जाता था वैसे ही, है ना। तो यहाँ से अब हम प्रश्न संख्या 36 से देखते हैं। 35 तक के जो प्रश्न थे वो सबके सब पैराग्राफ में थे, ठीक है। प्रभावी संचार के लिए बाधाएं क्या-क्या हैं, देखिए अगर आपका संचार है, ठीक है, कम्युनिकेशन से भी प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए सबसे सही और यहाँ पर जो होगा इसका उत्तर देखिए वो होगा नैतिकीकरण, सांप्रदायिक होना और सांत्वना की टिप्पणियाँ, ये चीज़ें संचार के लिए बाधाएं मानी जाती हैं, है ना। कोई अगर सांप्रदायिक हो जाएगा तो वो प्रभावी संचार नहीं कहलाएगा। पीतकर पत्रकारिता शब्द का अर्थ क्या है, तो ये वाला प्रश्न देखिए बहुत परीक्षा में, पहले भी परीक्षा में पूछा गया था, नेट की परीक्षा में वहीं से उठाया गया है, ठीक वैसे ही वहाँ पर विकल्प भी आपको ठीक वैसे ही दिख जाएंगे। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर के पेपर देख लें, क्योंकि जो भी हमने अभी प्रश्न पढ़े उनमें से कुछ एक प्रश्न ऐसे हैं जो पहले पूछे गए थे, ठीक है। तो पीत पत्रकारिता शब्द का अर्थ होता है जो पाठकों और दर्शकों को आकर्षित करने के लिए सनसनीखेज और अतिशयोक्ति की जाती है, उसी को पीत पत्रकारिता कहा जाता है। और आज के ज़माने में आप देखते हैं कि जो मीडिया जिसको चौथा स्तंभ कहा जाता है वो चौथा स्तंभ न रहकर क्या बन गया है, सिर्फ पीत पत्रकारिता, है ना, येलो जर्नलिज्म बन गया है, ठीक है, अतिशयोक्ति उसमें ज़्यादा हो गई है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या 38, मौखिक संचार में ब्रेकडाउन के रूप में वर्णित है। तो देखिए ब्रेकडाउन जो होता है वो होता है आपका एंट्रोपी। ये वाला प्रश्न भी 2014 में पूछा गया था पहले, ठीक है। और सार्वजनिक संचार अधिक होने लगता है, तो देखिए इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि ये जटिल होने लगता है। और ये वाला प्रश्न पूछा गया था यूजीसी नेट 2011 की परीक्षा में, तो वहां पर इसका जो सही उत्तर ठहराया गया था देखिए वो, वो ठहराया गया था सुविधाजनक संरचना, ठीक है। तो अगर आपको लगता है दोस्तों इसका जो सही उत्तर आपके पास है तो वो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यूजीसी नेट 2011 में जो इसका सही उत्तर था वो सुविधाजनक संरचना था, लेकिन कुछ लोग जटिल संरचना भी इसका उत्तर मान रहे हैं। बाकी के दो जो है वो होंगे नहीं, ए और सी में से आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा कि कौन सा इसका सही उत्तर होना चाहिए। प्रभावी संचार के लिए किस सहायक की आवश्यकता होती है, तो देखिए इसके लिए चाहिए आपका सामाजिक वातावरण, विकल्प नंबर सी। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, एक वेटर के वेतन में उसके वेतन और टिप्स शामिल होते हैं। एक सप्ताह के दौरान उसकी टिप्स उसके वेतन का पाँच बटा चार थी।
आय का कितना हिस्सा टिप्स से आया। तो ये वाला प्रश्न भी आपको निकालना था। इसका जो सही उत्तर होगा पाँच बटे नौ। श्रृंखला दी गई है आपको, देखिए एक चार सत्ताईस सोलह, उसके बाद साइन ऑफ इंटरोगेशन है, फिर छत्तीस, फिर तीन सौ तैंतालीस, लुप्त संख्या को आपने ज्ञात करना था। तो ये आएगी एक सौ पच्चीस, बहुत सिंपल है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि किस तरीके से ये आया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, एक बैलगाड़ी को दस घंटे में अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करनी होती है। यदि यह तीन बटे पाँच समय में यात्रा को आधे हिस्से को कवर करती है तो बीच बचे हुए समय में शेष दूरी के कवर करने के लिए इसकी गति क्या होनी चाहिए। तो देखिए इसका होगा विकल्प नंबर डी, दस किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, ए बी का भाई है, बी सी का भाई है, सी डी का पति है, ई ए का पिता है, डी ई से किस तरह से संबंधित है। मतलब जो ये रिश्तेदारी वाला आया है, है ना, रिलेशन वाला, कि इसको आपने कैसे निकालना है। तो फैमिली ट्री आपको पता होना चाहिए कि कैसे होता है, कई बार हम वहाँ पर वो गलती कर बैठते हैं। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था बहु, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए था। देखिए पूरा का पूरा पैटर्न कैसा है, नेट की तरह ही है, बाकी और कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल कुछ भी नहीं अगर आपने किया हुआ है पहले पेपर का, तो सिंपल आपने क्या करना है, प्रीवियस ईयर के पेपर को मैं बार बार कहता हूं कि उनको जो नेट के प्रीवियस ईयर के पेपर हैं उनको ही देख के एक बार ज़रूर जाएं। ठीक है, तो कोड है देखिए सिलेक्शन के लिए ये दिया गया है और इसको आपने देखना था। तो इसका जो सही उत्तर था वो था ए। आपने देख लेना है कि ऊपर जो सी के लिए था, नीचे एस के लिए था, उसको क्यू लिखा गया है, तो ऐसे ही आपने मिलान करना था, ए इसका सही उत्तर आ जाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो भारतीय तर्कशास्त्र है वहां से पूछा गया है कि सच्चा ज्ञान क्या है। तो सच्चा ज्ञान है आपका प्रमा, विकल्प नंबर ए इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। एक आदमी एक महिला की तुलना में समझदार होने के लिए, तो तुलना यहाँ पर की गई है देखिए वो है आपका अनुरूप तर्क, विकल्प नंबर सी एनालॉजी। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, यदि प्रस्ताव कोई पुरुष ईमानदार नहीं है को गलत माना जाए तो निम्नलिखित में कौन सा प्रस्ताव निश्चित रूप से सच होने का दावा किया जा सकता है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, कुछ पुरुष ईमानदार होते हैं। तो इस तरीके के प्रश्न भी पहले नेट में पूछे जाते थे, है ना, तो ठीक वैसा ही यहाँ पर भी उठाया गया है। देखिए 144 उसका बाद दिया है 23, है ना, फिर 169। तो देखिए 12 को अगर आप 12 से गुणा करेंगे तो होगा आपका 144। ठीक है, तो 144 मतलब किसका स्क्वायर है, 12 का है। तो 12 में हम उसको गुणा 2 कर देंगे, 12 गुना 2 कितना हुआ 24, 24 माइनस एक आ गया आपका 23। ठीक वैसे ही एक सौ उनहत्तर किसका स्क्वायर है, देखिए ये है 13 का। ठीक है, तेरह प्लस तेरह को हम दो बार कर देंगे, तेरह गुना दो, तेरह दो छब्बीस, और उसमें से हम एक निकाल देंगे तो कितना रह जाएगा पच्चीस। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या होना चाहिए था, पच्चीस। नेक्स्ट देखिए आठवें स्थान के अक्षर को ढूंढें जब दाएं अक्षर दाईं ओर से वर्णमाला क्रम में लिखे गए हों। तो देखिए आठवां अक्षर हमने छांटना था दाएं से बाएं को, मतलब जेड से लेकर के पीछे की ओर आना था हमने।
ठीक है ना। तो देखिए इस तरीके के प्रश्न को करने के लिए ए बी सी इनका आप एक तो क्रम याद कर लें कि कौन सा किस स्थान पर आता है। जैसे ए पहले पे है, जैसे मेरा नाम एस से स्टार्ट है तो वो 19 नंबर पे आता है, ठीक है। तो पहले से अगर पूछा गया होता ये बाएं से तो एस आना था कितने नंबर पे, 19वें। यहाँ पर देखिए पूछा यह गया है कि दाएं से अक्षर का आठवां स्थान है, तो वो भी क्या है, एस ही है, ठीक है। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो एस होना चाहिए था, तो ये सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर डी। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे 50 प्रश्न कि किस तरीके का पैटर्न था वो मैंने आपके बीच में रखा और कितने प्रश्न कहाँ से पूछे जाते हैं। इसमें देखिए आपका संचार भी हो गया, आपका रीजनिंग भी हो गया और साथ ही साथ आपका जो टीचिंग एप्टीट्यूड है, फिर एनवायरनमेंट है और हायर एजुकेशन है और आपका कॉम्प्रिहेंशन है, डीआई है, सारी चीज़ें पूछी गई हैं जो नेट में पूछी जाती हैं, ठीक वैसा ही पैटर्न रखा गया है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।